नमस्कार, SBT News पर आप देख रहे हैं राजस्थान के श्री गंगानगर हनुमानगढ़ जिले की बड़ी खबरें। कोविड 19 संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए घोषित लॉकडाउन में फंसे बिहार के मजदूरों को लेकर श्रीगंगानगर से स्पेशल ट्रेन कल रविवार को दोपहर 12 बजे बिहार के पूर्णिया के लिए रवाना होगी। समय बदलने पर इंतजाम करने के लिए प्रशासन के पास अब बहुत कम समय बचा है। इसके लिए जिला प्रशासन के अधिकारी आज कवायद में जुटे रहे। पूर्व में ट्रेन का समय रविवार को रात 12 बजे का तय हुआ था, लेकिन प्रशासनिक अधिकारियों और रेलवे के अधिकारियों में बातचीत करके समय दोपहर 12 बजे निर्धारित किया गया है। pravasi majdoor को श्री गंगानगर पदमपुर बाईपास पर राधा स्वामी सत्संग डेरे में इकट्ठा किया जाएगा। चूरू जिले के सादुलपुर थाना अधिकारी विष्णु दत्त बिश्नोई ने शनिवार को आत्महत्या कर ली। उनके निधन की सूचना मिलते ही पुलिस विभाग में हलचल मच गई। सूचना मिलने पर बीकानेर आईजी जोस मोहन मौके पर पहुंचे। बिश्नोई के आत्महत्या के कारण अभी तक अज्ञात हैं। आरंभिक जांच में थाना अधिकारी विष्णुदत्त बिश्नोई ने राजकीय आवास पर फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। मौके पर पुलिस को उनके द्वारा लिखा एक सुसाइड नोट मिला है। श्रीगंगानगर जिले की रायसीनगर तहसील के रहने वाले विष्णुदत्त बिश्नोई हनुमानगढ़ टाउन में भी सेवारत रह चुके हैं। विष्णुदत्त बिश्नोई की मौत के बाद सादुलपुर में लोग सड़कों पर उतर आए। आक्रोशित लोगों ने बिश्नोई की मौत के जिम्मेदारों को गोली मारने के नारे भी लगाए। बिश्नोई की मौत के बाद सादुलपुर में आक्रोश फैल गया। लॉकडाउन की परवाह न करते हुए बड़ी तादाद में स्थानीय नागरिक पूर्व विधायक मनोज नियांगली के साथ सड़कों पर उतर आए। सादुलपुर थाने के समक्ष इकट्ठे होकर लोग सीआई को जिसने मारा उसे गोली मारो जैसे नारे लगा रहे थे। हरियाणा के सिरसा में मिले कोरोना पॉजिटिव रोगी के संपर्क में आए व्यक्ति के यहां श्रीगंगानगर आस्था किडनी हॉस्पिटल में भर्ती होने के बाद प्रशासनिक अधिकारी अस्पताल में पहुंचे और भर्ती मरीज जिस कमरे में रहा उस मंजिल को आइसोलेट कर दिया गया। जिला प्रशासन से मिली जानकारी के अनुसार सिरसा में मिले पॉजिटिव की हिस्ट्री के बारे में सूचना मिलने पर उपखंड अधिकारी उमेश सिंह रत्नू, नगर परिषद आयुक्त प्रियंका बुड़ानिया और सीओ सिटी इस्माइल खान चिकित्सा टीम के साथ हॉस्पिटल में पहुंचे और ऊपरी मंजिल में आने जाने पर रोक लगाते हुए आइसोलेट कर दिया। रायसीनगर नगर पालिका कर्मचारियों, सफाई कार्मिकों और थाना प्रभारी के बीच पिछले पांच दिनों से जारी विवाद का शनिवार को निपटारा हो गया। एसपी द्वारा थाना प्रभारी को लाइन हाजिर करने के लिखित आदेश जारी करते ही कर्मचारी काम पर लौट आए। इस संबंध में शुक्रवार शाम को गुंजन सोनी और एडिशनल एसपी सहीराम बिश्नोई वार्ता के लिए रायसीनगर आए थे। दोनों अधिकारियों ने नगर पालिका ईओ और कर्मचारियों से वार्ता की। रात आठ बजे हुई वार्ता के बाद सहमति बन गई। इसके बाद अधिकारियों ने थाना प्रभारी किशन सिंह को लाइन हाजिर करने का आश्वासन देते हुए कर्मचारियों से हड़ताल समाप्त करने का आग्रह किया। श्रीगंगानगर में बसंती चौक के निकट ब्रह्म कॉलोनी में कोरोना पॉजिटिव एक रोगी मिलने के बाद इलाके में घोषित कर्फ्यू में अभी तक ढील देने की कोई संभावना नहीं है। कोरोना संक्रमण फैलने से रोकने के लिए अभी कर्फ्यू जारी रहेगा। उपखंड अधिकारी उमेश सिंह रत्नू ने बताया कि ब्रह्म कॉलोनी की दोनों साइड में कर्फ्यू प्रभावी है। आवश्यक सेवाओं के लिए अनुमति जारी की गई है। लोगों को राशन, दूध, सब्जी और अन्य आवश्यक सेवाओं के लिए कोई परेशानी नहीं आने दी जाएगी।
श्रीगंगानगर से प्रवासी मजदूरों को बिहार की रवानगी के लिए जिले भर से सूरतगढ़ पदमपुर बाईपास पर स्थित राधा स्वामी सत्संग भवन में इकट्ठा किया जाएगा। इन सभी व्यवस्थाओं का जायजा लेने के लिए प्रशासनिक व पुलिस अधिकारी वहां पहुंचे। एडीएम प्रशासन डॉक्टर गुंजन सोनी ने और एडीएम सिटी अरविंद जाखड़, उपखंड अधिकारी उमेश सिंह रत्नू और पुलिस के अन्य अधिकारी शाखा के राकेश सोनी और विशाल विराट डेरे में पहुंचे। डॉक्टर सोनी ने बताया कि जिले भर से सुबह छह बजे मजदूरों को यहां डेरे में लाने का सिलसिला शुरू हो जाएगा। श्रीगंगानगर जिले के केसरी सिंहपुर थाना क्षेत्र में पत्नी के अवैध संबंध से दुखी होकर पति ने आत्महत्या कर ली। इस संबंध में मृतक की मां ने रिपोर्ट देकर अपनी पुत्रवधू और उसके पुरुष मित्र के खिलाफ हत्या के आरोप में मुकदमा दर्ज करवाया है। थाना प्रभारी सुरेंद्र पूनिया ने बताया कि अवैध संबंध के चलते एक युवक ने शुक्रवार को आत्महत्या कर ली। मृतक की पहचान गांव एक एफ के रहने वाले कृपाल सिंह बावरी के रूप में हुई है। श्रीगंगानगर जिले के सूरतगढ़ शहर थाना क्षेत्र में शनिवार सुबह सड़क दुर्घटना में दो वाहनों की भिड़ंत हो गई। टक्कर लगने से दोनों युवक घायल हो गए। उन्हें उपचार के लिए सरकारी अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। आरंभिक जांच के अनुसार आज सुबह मानकसर चौराहे पर एक अनियंत्रित बाइक और कार में भिड़ंत हो गई। आमने सामने की टक्कर होने पर बाइक सवार दोनों युवक घायल हो गए। कूट रचित दस्तावेजों के आधार पर लैब टैक्नीशियन बनने का प्रयास करने का मामला सामने आया है। इस संबंध में औषधि नियंत्रक अधिकारी ने रिपोर्ट देकर श्री गंगानगर के कोतवाली पुलिस थाने में आरोपी के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया है। पुलिस के अनुसार औषधि नियंत्रक अधिकारी रामपाल वर्मा ने रिपोर्ट दी कि शहर के एक निजी ब्लड बैंक में लैब टैक्नीशियन पद के लिए करतार सिंह ने आवेदन किया था। दस्तावेजों की जांच के दौरान संदेह हुआ तो जांच में कागजात फर्जी निकले। श्रीगंगानगर सूरतगढ़ मार्ग पर जिला अस्पताल के निकट शुक्रवार देर रात तेज रफ्तार कार पलट गई। घटना की सूचना मिलने पर मौके पर पहुंची सदर पुलिस को कार में सवार लोग नहीं मिले। ऐसे में पुलिस कार को थाने में ले आई। पुलिस के अनुसार स्विफ्ट कार पलटी हुई थी। कार में चारों टायर ऊपर की तरफ थे। आ, कार के नंबरों के आधार पर कार सवार लोगों के बारे में पता लगाने की कोशिश की जा रही है। श्रीगंगानगर में ब्रह्म कॉलोनी के युवक को दिल्ली से यहां लाने वाले निजी ट्रेवल्स की बस को अभी तक कोरोना संक्रमण से मुक्ति नहीं मिल पाई है। प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों के कहे जाने के बाद भी नगर परिषद ने जमींदारा प्राइड ट्रेवल्स के गैराज में खड़ी इस बस को सैनिटाइज नहीं करवाया। इस बस में आने वाले एक यात्री की कोविड 19 रिपोर्ट पॉजिटिव आने के चार दिन बाद भी बस को सैनिटाइज नहीं होने को प्रशासन नगर परिषद की लापरवाही मान रहा है। इधर लॉकडाउन में श्री गंगानगर में थोक फल सब्जी मंडी का रूटीन बदलने और कार्य की अधिकता से मंडी के श्रमिक भी परेशान होने लगे हैं। श्रमिकों का कहना है कि लॉकडाउन में मंडी में सुबह चार बजे से देर रात बारह बजे तक काम होता है। इस कारण उन्हें आराम का पूरा समय नहीं मिल पा रहा। इसके चलते अब मंडी के श्रमिकों के यहाँ से पलायन करने की चर्चा होने लगी है। मंडी से श्रमिकों के पलायन की चर्चाओं के बीच आज कृषि उपज मंडी समिति फल सब्जी के पर्यवेक्षक हेमराज गुरहानी के समक्ष श्रमिकों ने अपना ये दर्द बयां किया।
श्रीगंगानगर में लॉकडाउन में छूट के बाद प्रशासन ने पूरा बाजार खोलने की अनुमति तो दे दी है, लेकिन कुछ सुविधा परस्त लोगों के कारण अब बाजार की व्यवस्था भी बिगड़ने लगी है। इन दिनों गोल बाजार, स्वामी दयानंद मार्ग और गणेश टाकीज रोड सहित पूरे बाजार में स्थिति सामान्य होती जा रही है। इस बीच बाजार में छोटे बड़े वाहनों की आवाजाही भी बढ़ने लगी है। हालांकि बाजार में दुकानदारों और व्यापारियों के वाहन तो यातायात पुलिस की सख्ती के कारण मटका चौक स्कूल में बनाए गए पार्किंग स्थल पर पार्क करवाए जाने लगे हैं, लेकिन खरीदारी के लिए आने वाले लोगों को कार जीप सहित बाजार में प्रवेश दिया जा रहा है। श्रीगंगानगर जिले में दूसरे राज्यों से लोगों की लगातार आमद बढ़ने से कोरोना का खतरा भी बढ़ रहा है। लॉकडाउन 4.0 शुरू होने के बाद जिले में करीब 6000 लोग बाहर से आ चुके हैं। इनमें से ऐसे लोगों की संख्या भी कम नहीं है जो महाराष्ट्र, तेलंगाना, कर्नाटका, गुजरात, मध्य प्रदेश, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा और चेन्नई के हॉटस्पॉट इलाकों से जिले में आ चुके हैं। हनुमानगढ़ टाउन पुलिस थाना क्षेत्र के गांव चक बाईस एनडीआर में बीती रात जमीन के विवाद को लेकर एक ही परिवार के दो गुटों में खूनी संघर्ष हो गया। हमलावरों ने लाठियों से ताबड़तोड़ वार करके एक महिला की हत्या कर दी, जबकि उसके बेटे को गंभीर रूप से घायल कर दिया गया। पुलिस ने एक दर्जन से अधिक लोगों पर हत्या करने और हत्या का प्रयास करने के आरोप में मुकदमा दर्ज किया है। पुलिस के अनुसार हमले में बुरी तरह से घायल बावन साल की रोशनी देवी की मौत हो गई। श्री गंगानगर के पुरानी आबादी के ताराचंद वाटिका महिला पार्क के निकट बिजली के ट्रांसफार्मर में देर रात आग लग गई। आगजनी की घटना में अन्य कोई नुकसान नहीं हुआ है। आग लगने की सूचना मिलने पर मौके पर पहुंची दमकल की गाड़ी ने आग पर काबू पा लिया। ये ट्रांसफार्मर आबकारी विभाग के ऑफिस के पास है। ऐसे में रात साढ़े ग्यारह बजे ट्रांसफार्मर में आग लग गई। इस घटना में आसपास के इलाकों में बिजली गुल हो गई। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और खबरों के साथ। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।